Hello students, welcome to TGUniversity. आज हम haloalkane and haloarene का सेवन्थ Lecture कवर करने जा रहे हैं, जिसमें हम देखेंगे preparation of haloarenes. And ये Lecture हमारी ऑनगोइंग organic chemistry series का पार्ट है, जिसमें हमने अब तक सेवन Lecture कवर किए हैं। ये lecture totally NCERT based है, तो आप इसे एक्सेस करिए। एंड ये नोट्स जो हमें NCERT को ईजी लैंग्वेज में समझने में हेल्प करेगा, ये मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप इसे डाउनलोड कर लेना। This is also free. तो मूव करते हैं अपने फर्स्ट टॉपिक पे, that is preparation of haloarenes. So सबसे पहला मेथड है उसमें फ्रॉम हाइड्रोकार्बन्स। तो हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं? A compound which consist only hydrogen and carbon. तो ये रिएक्शन कैसी होगी और हमारी Electrophilic Substitution Reaction. सबसे पहला दिमाग में क्वेश्चन ये आएगा, ये इलेक्ट्रोफिलिक का मतलब क्या होता है? What is electrophilic? देखो इलेक्ट्रोफिलिक का मतलब क्या है, ये इलेक्ट्रोफिलिक बना है हमारा इलेक्ट्रोफाइल से। किससे? इलेक्ट्रोफाइल से। अब इसको डिकोड करते हैं कि इसका मतलब क्या है। देखो इलेक्ट्रो का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स पे नेगेटिव चार्ज होता है, सबको पता होगा। फाइल का मतलब होता है वांटिंग, वांटिंग। तो इलेक्ट्रोफाइल क्या होंगे? Electron wanting group. A group which wants electron is called electrophile. तो इलेक्ट्रोफाइल समझ में आ गया। इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है? विच वांट्स इलेक्ट्रॉन, और इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कैसा होता है? माइनस। तो विच वांट्स नेगेटिव आयन, ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि नेगेटिव आयन उसी के पास होगा जिसपे एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे। तो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रोफाइल मेरे क्या होते हैं, जो नेगेटिव आयंस को अट्रैक्ट करते हैं। अब रिएक्शन देखते हैं क्या है हमारी Electrophilic Substitution Reaction क्या है। देखो सब्सटीट्यूशन का मतलब होता है हमारा कि कोई भी एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट को हटाकर उसके प्लेस में क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, और उस एलिमेंट को वहाँ से हटा देगा। तो ये सब्सटीट्यूशन होता है। तो अगर इलेक्ट्रोफाइल किसी को सब्सटीट्यूट कर रहा है, that reaction is called Electrophilic Substitution Reaction. Simple है। तो फर्स्ट रिएक्शन देखते हैं हमारी क्या है, फ्रॉम Hydrocarbon से। देखो ये टॉलविन मेरा रिएक्ट कर रहा है एक्स टू से। एक्स टू क्या है मेरा? C L two, B R two, कोई भी हैलोजन। जनरली हमारा फ्लोरीन नहीं होता है, क्योंकि फ्लोरीन क्या होता है, बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, बहुत ज़्यादा स्मॉल साइज होता है उसका, तो हाईली रिएक्टिव होने की वजह से वो नॉर्मली प्रिपेयर नहीं कर सकते हैं। तो उसके प्रिपेयर करने की एक अलग से रिएक्शन है, वो भी हम इसी में देखेंगे नीचे। तो इस रिएक्शन में क्या हो रहा है कि हमारा जो टॉलविन है वो हैलोजन से रिएक्ट कर रहा है एक्स टू से, किसकी प्रेजेंस में? एफ ई की, इन द डार्क। ये डार्क की वजह से ये रिएक्शन हो रही है, अदरवाइज ये रिएक्शन नहीं होगी। तो इसकी रिएक्शन को देख लेते हैं, रिएक्शन क्या है हमारी। सपोज करो टॉलविन का स्ट्रक्चर बनाते हैं सबसे पहले। बेंजीन के ऊपर क्या होता है, सी एच थ्री प्लस कोई भी हैलोजन ऐड करना है हमें एक्स टू, किसके प्रेजेंस में था ये? एफ ई की, और यहाँ क्या था? डार्क, विदाउट सनलाइट। अभी हम सनलाइट वाला भी केस देखेंगे। तो क्या होगा इसमें, ये बनाता है ortho para substituent. Ortho para substituent क्या होते हैं? ऑर्थो पैरा सब्स्टिट्यूएंट हमारे होते हैं कि ये जो हमारा हैलोजन है कहाँ जाके अटैच हो जाएगा?
ऑर्थो एंड पैरा पे। सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि ये ऑर्थो पैरा बने ही क्यों? फिर क्वेश्चन ये आएगा कि यहाँ तो एक ही बेंजीन है, यहाँ दो बेंजीन कैसे हो गए? तो सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं कि ऑर्थो पैरा बने क्यों। ये बनने का रीज़न होता है कि इस बेंजीन पर हमारा जो ये ग्रुप अटैच है इसका नेचर क्या है, ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है या मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप है। अभी ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप का मतलब क्या है? ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप का मतलब ये होता है कि जो मेरा आने वाला ग्रुप है वो ऑर्थो में आएगा, पैरा में आएगा, मेटा पे आएगा। अगर वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होगा तो मेरा जो आने वाला ग्रुप है ऑर्थो और पैरा पे जाएगा। अगर मेरा ग्रुप मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप है तो मेरा आने वाला जो भी ग्रुप होगा वो मेरा मेटा पोजीशन पे जाएगा। तो ये सी एस थ्री क्या होता है, मेरा ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होता है। ये आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा। मैं थोड़ा सा आपको रिकॉल करवा देता हूँ कि ऑर्थो पैरा पोजीशन पे क्यों जा रहा है। क्योंकि ये Electrophilic Substitution Reaction है। तो इलेक्ट्रोफिलिक क्या होते हैं या इलेक्ट्रोफाइल क्या होते हैं? जो इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करते हैं, जो नेगेटिव आयन को अट्रैक्ट करते हैं। और आपने बेंजीन के रेजोनेंस स्ट्रक्चर में देखा होगा और आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा कि एक यहाँ पे नेगेटिव आता है, then para पे आता है, फिर ऑर्थो पे आता है, फिर यहाँ पे जो भी हमारा ग्रुप अटैच होता है, सपोज कर लो सी एल है, यहाँ पे आ जाता है। ये उसका रेजोनेंस स्ट्रक्चर होता है। तो यहाँ पे मेरा जो डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन है ये ऑर्थो पे इंक्रीज हो रही है और पैरा पे इंक्रीज हो रही है। तो जहाँ पे मेरा इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज़्यादा होगी, Electrophilic Substitution Reaction उसी कारण पे क्या करेगा, अटैक करेगा, क्योंकि उसको क्या चाहिए, इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, नेगेटिव आयन चाहिए। और नेगेटिव आयन कहाँ ज़्यादा है, ऑर्थो और पैरा पे। इसलिए मेरा जो ये प्रोडक्ट बन रहा है ये ऑर्थो डायरेक्टिंग बन रहा है और पैरा डायरेक्टिंग बन रहा है। बात समझ में आई थोड़ी बहुत? इसी वजह से हम सी एस थ्री को क्या कहते हैं, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप कहते हैं, जब ये हमारा बेंजीन के ऊपर अटैच रहता है। ओके, तो जब भी टॉलविन का क्लोरिनेशन या हेलोजिनेशन होगा Fe की प्रेजेंस में in the dark, so it will produce ortho para substituent. Okay, तो मेरा ऑर्थो पैरा सब्स्टिट्यूएंट बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन दिमाग में आता है, इस पोजीशन पे एक ही बेंजीन है, यहाँ पे मेरे दो बेंजीन कैसे हो गए? देखो ऐसा होता है, इसमें मेजर और माइनर प्रोडक्ट बनता है। हमारा मेजर प्रोडक्ट जो होता है वो होता है हमारा पैरा सब्स्टिट्यूएंट। एक दो केसेस में हमारा ऑर्थो वाला होता है, वो मैं आपसे डिस्कस करूंगा जब वो आएगा। तो अभी हमारा मेजर प्रोडक्ट है पैरा वाला एंड माइनर प्रोडक्ट कौन सा होगा, ऑर्थो वाला। अब दो बेंजीन इसलिए आए हैं क्योंकि ये एक ही प्रोडक्ट होता है, ये ट्वेंटी परसेंट के आसपास होगा, ये एटी परसेंट के आसपास होगा, है एक ही चीज़ वो। ऐसा नहीं है कि हमारा एक बेंजीन दो बेंजीन बन गया, ऐसा नहीं हो रहा है।
एक ही प्रोडक्ट में हमारा ट्वेंटी परसेंट ऑर्थो सब्स्टिट्यूएंट है एंड एटी परसेंट हमारा पैरा सब्स्टिट्यूएंट है। तो बेंजीन दो नहीं है, बस वो ट्वेंटी और एटी परसेंट पार्ट है, है वो एक ही प्रोडक्ट, एक ही चीज़ है वो, बस वो ट्वेंटी परसेंट और एटी परसेंट में डिवाइड हो रखे हैं। तो दोनों डाउट क्लियर हो गए होंगे। फर्स्ट का आंसर था ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है हमारा सी एस थ्री जब वो बेंजीन पर अटैच होता है। सेकंड का आंसर ये था कि ये हमारे दो बेंजीन दिख रहे हैं सिर्फ, होते ट्वेंटी परसेंट एटी परसेंट है, प्रोडक्ट एक ही है वो। I think आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट मेथड देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा न्यूक्लियर हेलोजिनेशन, या आप इसे सिंपल समझ सकते हो, ये बहुत सिंपल रिएक्शन है, Direct Halogenation. तो इसमें क्या होता है, ये तो बहुत सिंपल रिएक्शन है। इसमें होता है हमारा कि जो हमारा बेंजीन होता है डायरेक्ट रिएक्ट करता है सी एल टू से। आप सी एल टू यूज़ करते हो, बी are to use करते हो, सबसे प्रेफरेबल होता है कि आप क्लोरीन या ब्रोमीन रिएक्ट करवाओ, because fluorine बहुत ही छोटे साइज़ का होता है तो रिएक्ट नहीं कर पाता, और किसी किसी कंडीशन पे आयोडीन में रिएक्ट नहीं करता है। तो क्लोरीन और ब्रोमीन का आप रिएक्ट करवाया करो, सबसे ईजी होता है वो। तो ये डायरेक्ट रिएक्ट करता है बेंजीन के साथ सी एल टू, और किसके प्रेजेंस में करता है, anhydrous F E C L three, यहाँ ए एल सी एल थ्री भी हो सकता है, ठीक है। तो ये डायरेक्ट रिएक्शन होती है हमारा, क्या होगा, बेंजीन इसके ऊपर आ जाएगा प्लस एच सी एल अलग हो जाएगा। देखो दो सी एल थे, एक सी एल ने अटैक करा इसके इस कार्बन पे, तो ये सी एल यहाँ कब अटैच होगा, जब यहाँ से क्या निकले, एक माइनस एच ओ, एक एच बाहर निकले, तभी तो यहाँ पे एक जाके सी एल अटैच होगा। तो यहाँ से जो ये एच निकला, ये इसके एक सी एल से रिएक्ट करके क्या बना दिया, एच सी एल, और ये सी एल वहाँ जाके अटैच होके क्लोरोबेंजीन बन गया। तो हमारा प्रिपेयर हो गया क्या, chlorobenzene, that is haloarene. Simple reaction थी। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा side chain halogenation. Side chain halogenation, तो पहले एक स्ट्रक्चर बना लेते हैं किसी भी साइड चेन का। हमने अब तक बेंजाइल पढ़ा है तो हम बेंजाइल वाला स्ट्रक्चर बनाते हैं। बेंजीन के ऊपर क्या आएगा, सी एस थ्री। अभी पता चलेगा बेंजाइल क्यों बोला, क्योंकि बेंजाइल आगे बनेगा। इसके हम रिएक्शन करेंगे सी एल टू से। अब यहाँ देखो, यहाँ यूज़ होता है हमारा सनलाइट, जिसे एच न्यू भी कहते हैं। सनलाइट यूज़ होगा। बहुत सिंपल रिएक्शन है। क्या होगा, साइड चेन क्यों बोल रहे हैं इसे, क्योंकि इस बार ये रिंग में कुछ भी हमारा सब्स्टिट्यूएंट ऐड नहीं होगा, इस साइड वाली चेन में सब्स्टिट्यूएंट ऐड होगा हमारा। तो इसको ऐड करते हैं, सिंपल सी रिएक्शन है ये। ये कैसे ऐड हो जाएगा, देखो एक सी एल इसका यहाँ पे इस कार्बन पे अटैच होगा, और ये सी एल इस कार्बन पे तभी अटैच हो सकता है जब यहाँ से एक माइनस एच हो जाए, एक एच बाहर निकल जाए। तो जब एक एच यहाँ से बाहर निकलेगा तो यहाँ बन जाएगा सी एच टू, और एक सी एल वहाँ पे अटैच हो गया। अब एक सी एल बच रहा है हमारे पास इसका, और एक एच ये क्या बना देगा, एच सी एल बन गया। इसका नाम सबको पता होगा, मैंने नाम बता रखा है, मैं आपको इसका कॉमन नेम बता देता हूँ। इसका आई पी एस सी नाम आप नीचे कमेंट करोगे तो इसका कॉमन नेम है बेंजाइल क्लोराइड। बेंजाइल क्लोराइड ये पहले भी नाम आ रखा है। और इसका आई पी एस सी अब आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि इसका आई पी एस सी क्या होता है। मूव करते हैं नेक्स्ट मेथड पे। नेक्स्ट मेथड क्या है हमारा, From diazonium salt. From diazonium salt. सबसे पहले आपको ये देखना पड़ेगा कि डायजोनियम होता क्या है। तो डायजोनियम क्या है हमारा? तो डायजोनियम होता है हमारा, उसका स्ट्रक्चर होता है ये, बेंजीन के ऊपर N two C L, N two होता है प्लस का, सी एल होता है माइनस का। देखो हमें क्या करना है, इस डायजोनियम सॉल्ट से कोई भी हेलो एरीन बनाना है। देखो अब या तो आप यहाँ से डायरेक्ट रिएक्शन करके हेलो एरीन बना सकते हो, या फिर आप ये देख सकते हो कि पहले डायजोनियम सॉल्ट बन कैसे रहा है एंड then haloarene कैसे बनेगा। देखो इससे तो बहुत ईजीली बन जाता है हेलो एरीन, पर ये कैसे बना एक बार ये देख लो थोड़ा बहुत। तो ये बनता है हमारा एनिलीन से। किससे? एनिलीन से। तो एनिलीन क्या होता है? बेंजीन के ऊपर एन एच टू। देखो इसकी रिएक्शन होती है एन ए एन ओ टू से प्लस एच सी एल से, और टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस या फिर टू सेवेंटी थ्री केल्विन आप कह सकते हो ये होता है। देखो बहुत सिंपल रिएक्शन है, कुछ नहीं करना। ये एन यहाँ जाके अटैच हो जाएगा और एक सी एल यहाँ जाके अटैच हो जाएगा, तो क्या बन गया N two C L. This is our diazonium salt. Okay, और इस पर्टिकुलर डायजोनियम सॉल्ट का नेम क्या होगा? Benzene diazonium chloride. Okay, ये डायजोनियम सॉल्ट का एग्जाम्पल है। और इस पर्टिकुलर बेंज, क्योंकि यहाँ पे सी एल है, तो इस पर्टिकुलर डायजोनियम सॉल्ट का नाम क्या हो गया? बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड। बना कैसे? When aniline reacts with N A N O two plus H C L at two seventy three kelvin, it forms benzene diazonium chloride. और जब ये डायजोनियम सॉल्ट हमारा C U C L H C L के साथ रिएक्शन करता है तो क्या बना देता है? ये क्लोरोबेंजीन बना देता है। बहुत सिंपल रिएक्शन है ये। आप ऐसा कह सकते हो कि ये जो एन टू था ये एन टू गैस बन के बाहर आ गया और सी एल वहाँ जाके अटैच हो गया, क्योंकि जब एन टू गैस बन के बाहर आएगा तो ये इसके ऊपर प्लस का आ जाएगा और सी एल वहाँ जाके क्या आएगा, इसको न्यूट्रल कर देगा, तो क्या बन गया मेरा, क्लोरोबेंजीन बन गया। ठीक है, बहुत सिंपल है और बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप जब भी डायजोनियम सॉल्ट से कोई भी हेलोएरीन बना रहे हो तो आप इतनी रिएक्शन भी लिख सकते हो, यहाँ से लेकर यहाँ तक भी। ओके, क्योंकि ये एक Name reaction है, that is Sandmeyer reaction. Okay, कोई भी Name reaction हो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में डायरेक्ट आती है, तो आपको सारी की सारी Name reaction याद करनी है। Approximately twenty eight to thirty name reaction है और हर बार ज़रूर आती है कोई ना कोई रिएक्शन, दो से तीन रिएक्शन आती आती है। प्लस इनकी रिएक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट होती है, कन्वर्जन्स में आ जाती है, डायरेक्ट तो आती है, तो ये आपको याद होनी चाहिए। बहुत सिंपल रिएक्शन थी, एनिलीन रिएक्ट कर रहा है N N O two and H C L से, और क्या बना रहा है, बेंजीन के ऊपर एन टू सी एल। अभी N to C L react कर रहा है फिर से C U C L and H C L से, क्या बना रहा है, क्लोरोबेंजीन। ये एन टू गैस बन के बाहर निकल गया और क्या बन गया, क्लोरोबेंजीन बन गया। ये हमारा हेलो एरीन है, हेलो एरीन, ठीक है ना। तो बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट मेथड है, because it is a name reaction, that is Sandmeyer reaction. Next method देखते हैं हम अपना। नेक्स्ट है हमारा नोट। नेक्स्ट है हमारा एक नोट। मैं कोई भी नोट लिखता हूँ तो उसको ज़रूर पढ़ा करो, वो बहुत इंपॉर्टेंट नोट होता है। तो इसको पढ़ो जा रहा है क्या है, देखो N two C L K I से भी रिएक्ट करता है, उसको C U C L S C L की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे यहाँ C U C L S C L की जरूरत पड़ती है ना, इसमें आयोडीन बनाने के लिए उसको उसकी जरूरत नहीं पड़ती। और डायरेक्ट किससे रिएक्ट करता है, जैसे हमारे पास पहले से एन टू सी एल बना है, आपको पता है एन टू सी एल बनता है किससे, एनिलीन से। कब बनता है, जब हमारा aniline N A N O two plus H C L के साथ रिएक्ट करता है, कितने डिग्री टेम्परेचर पर, 273 केल्विन टेम्परेचर पर, तो एन टू सी एल बन जाता है। एन टू सी एल क्या होता है, बेंजीन के ऊपर एन टू सी एल क्या होता है, डाइएजोनियम सॉल्ट। और ये डायरेक्ट रिएक्ट करता है क्योंकि इसका साइज बहुत बड़ा होता है, ये इजीली रिएक्ट कर लेता है। और ये डायरेक्ट रिएक्ट करके क्या बना देगा, बेंजीन के ऊपर आयोडीन, तो क्या बन जाएगा, बेंजीन आयोडाइड या फिर आयोडो बेंजीन, कुछ भी कह सकते हो। वन आयोडो बेंजीन, इसका कौन सा नेम हो गया, I U P S C. Okay, तो ये भी एक हेलो एरीन है, इंपॉर्टेंट था, पता होना चाहिए, इसलिए मैंने इसको नोट में लिखा है। सो नेक्स्ट देखते हैं, एक और नोट है हमारे पास। हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है भाई। पहले इस रिएक्शन का नेम लिख लेते हैं, that is Balz Schiemann reaction. Very important reaction भाई। देखते हैं क्या है, उससे पहले देखते हैं क्यों है। इसके होने का रीज़न ये है क्योंकि फ्लोरीन बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव होता है, बहुत ही स्मॉल साइज होता है, बहुत ही ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, तो नॉर्मली Sandmeyer Reaction के अकॉर्डिंग प्रिपेयर नहीं किया जा सकता, उस कंडीशंस पे वो रिएक्शन नहीं करेगा। तो उसको प्रिपेयर करने के लिए अलग एक रिएक्शन फाइंड की गई है, that is Balz Schiemann reaction. Okay, तो इस रिएक्शन को पहले देख लेते हैं है क्या। देखो देखो एनिलीन तो तुम्हें दिख ही रहा होगा यहाँ पे कि बेंजीन को एन एच टू दिख रहा है तो मैं एनिलीन है। ये एनिलीन किस किस से रिएक्ट कर रहा है, एन ए एन ओ टू से। मैंने देखो नेम भी लिखे, सोडियम नाइट्राइट और एच बी एफ फोर से, फ्लोरोबोरिक एसिड से। जब भी इन दोनों से रिएक्शन कर रहा है, देखो यहाँ पे एच सी एल भी है, क्योंकि स्टार्टिंग के जो इसके स्टेप्स हैं बिल्कुल सेम होते हैं। यहाँ पे पहले एन टू सी एल बनता है, फिर एच बी एफ, थोड़ा सा यहाँ दिखा देता हूँ, चलो देखो जैसे सपोज कर लो मेरे पास है यहाँ पे एनिलीन है, ये हो गया एनिलीन। रिएक्शन होती है इसकी N A N O two plus H C L से, यहाँ बन जाता है, हमें पता है क्या बनता है यहाँ पे, diazonium salt that is N two C L. अब ये रिएक्शन करता है एच बी एफ फोर से, तो यहाँ देखो ये एच प्लस में ब्रेक होगा, ये पूरी टर्म माइनस में ब्रेक होगी, ये भी प्लस में ब्रेक होगी, माइनस में ब्रेक होगी। तो ये वाली टर्म को रिप्लेस कर देगा कौन, ये माइनस वाली टर्म। तो ये कहाँ चल जाएगी, इसके पास चल जाएगी, और ये सी एल एच के साथ मिलकर एच सी एल अलग कर देगा, यहाँ माइनस एच सी एल लिख देते हैं। तो यहाँ क्या बन जाएगा, बेंजीन के ऊपर N two B F four minus और ये प्लस हो गया। सेम रिएक्शन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेम देखो यहाँ बन रखा है बेंजीन के ऊपर N two B F four minus, N two B F four minus, ये डायरेक्ट बनता है। तो ये सारे स्टेप ना लिखकर मैंने कंबाइन कर दिया, यहीं पे मैंने एच बी एफ फोर लगा दिया। बोर्ड में मैकेनिज्म नहीं आता है, डायरेक्ट रिएक्शन पूछी जाती है, तो आपको रिएक्शन पता होनी चाहिए कि जब एनिलीन रिएक्ट करता है N N O two S C L and H B F four से, तो क्या बना देगा, बेंजीन के ऊपर N two B F four minus. अब ये जो हमारा कंपाउंड बन रहा है ये बहुत ही ईजी तरीके से हम फ्लोरोबेंजीन बना सकते हैं। हमें जैसे इसे हीट प्रोवाइड करनी है, थोड़ा गर्म करना है। हम जैसे ही इसे हीट प्रोवाइड करेंगे तो इसमें जो ये एन टू दिख रहा है, ये एन टू पहले गैस बन के निकलेगा, ये निकल गया हमारा N two plus B F three निकल जाएगा, बी एफ थ्री निकल गया। ये इसलिए निकल रहा है क्योंकि जब हमारा बी एफ थ्री निकलेगा तो यहाँ क्या बन जाएगा, हमारा एक एफ माइनस बच जाएगा, तभी तो बी एफ थ्री निकलेगा तो एफ माइनस बच जाएगा। और जब एन टू निकलेगा तो यहाँ बेंजीन के ऊपर क्या आ जाएगा, छोटा सा प्लस आ जाएगा, तो वो प्लस इस एफ माइनस का रिएक्ट करके क्या बना देगा, फ्लोरोबेंजीन बना देगा, सिंपल। तो हमारा हेलोएरिन बन गया। बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है because ये एक तरीके से थोड़ा सा एक्सेप्शन की तरफ है, क्योंकि नॉर्मली नहीं बन रहा है। इस फ्लोरीन एक एनोमलस बिहेवियर शो करता है, ये आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा, जिस वजह से ये नॉर्मल कंडीशन पर हेलोएरिन या फ्लोरोबेंजीन नहीं बना रहा है। किस कंडीशन में बना रहा है, कौन सी रिएक्शन शो करती है उसे, Balz Schiemann reaction. Okay, very important reaction, मैं फिर से बता रहा हूँ, याद कर लेना, समझ लेना, पढ़ लेना, एग्जाम में आ जाती है कभी कभी। और वैसे भी ये Name reaction है, सारी Name reaction मैंने इसमें लिखी हुई है। देखो यहाँ साइड में Balz-Schiemann, Gatterman, ऊपर भी लिखी हुई थी ये सैंडमेयर। ओके, तो ये सारी Name reaction मैंने लिखी है, इसीलिए अलग से लिखी है जिससे कि आपको पढ़ने में समझने में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, आप इजीली इसे याद कर सको। तो Balz-Schiemann I think आपको समझ में आ गया होगा। सिंपल रिएक्शन थी, थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है, थोड़ी सी बिल्कुल, थोड़े एक दो बार पढ़ोगे सिंपल समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट मेथड देखते हैं हमारा हेलोएरिन प्रिपेयर करने का, that is Gatterman reaction. ये तो और सिंपल है, ये ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट हमारा Sandmeyer Reaction की तरह है। क्या होता है Sandmeyer Reaction में, यहाँ होता है benzene diazonium chloride that is N two C L, यहाँ एन टू बी आर भी हो सकता है, कुछ भी ले सकते हो। ब्रोमीन और सी एल को मैक्सिमम जगह यूज़ करो, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। प्रॉब्लम आती है फ्लोरीन और आयोडीन में, ठीक है ना। और वैसे भी फ्लोरीन तो बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव होता है, तो हर कंडीशन में तो बन नहीं सकता। तो क्लोरीन और ब्रोमीन को आंख बंद करके यूज़ किया करो, वो ऑलमोस्ट हर जगह सही होगी। और अगर आपने पढ़ाई करी है, समझा हुआ है, तो आपको पता चल जाता है कहाँ पे क्लोरीन यूज़ हो रहा है, कहाँ पे ब्रोमीन यूज़ होगा, ठीक है। तो ये बन गया हमारा बेंजीन के ऊपर एन टू सी एल। देखो दोनों रिएक्शन दिखा देता हूँ आपको, कौन कौन सी, सैंडमेयर भी और सैंडमेयर भी एंड गैटरमैन भी। ओके, देखो इसमें क्या यूज़ हो रहा था हमारा, C U C L and H C L, C U C L H C L use हो रहा था तो क्या बन रहा था, क्लोरोबेंजीन। देखो यहाँ पे तुम C U B R H B R भी यूज़ कर सकते हो, बनेगा क्या, फिर वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा हमारा बेंजीन के ऊपर ब्रोमोबेंजीन। ओके, ये हमारी Sandmeyer Reaction है जो अभी हमने पढ़ी थी। अब हम देखते हैं गैटरमैन क्या है। Gatterman Reaction में यहाँ सिर्फ सी यू आता है और यहाँ पे हम एच सी एल लिख देते हैं। तो जब सी यू आएगा तो क्या बन जाएगा यहाँ पे, क्लोरोबेंजीन। ये बन गया हमारा क्लोरोबेंजीन। वैसे ही ब्रोमोबेंजीन बना सकते हो। ब्रोमोबेंजीन क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सी यू और एच बी आर आ जाएगा, तो ये बन जाएगा मेरा ब्रोमोबेंजीन। ओके, सिंपल है। ये दोनों ही रिएक्शन गैटरमैन है और ये सारी रिएक्शन, मतलब यही दोनों रिएक्शन सैंडमेयर है। फ़र्क क्या है कि यहाँ पे कॉपर का सॉल्ट यूज़ कर रहे हैं। This is what, this is copper salt. यहाँ पे copper as a dust, as a dust या फिर पाउडर कह सकते हो, एज अ डस्ट या फिर पाउडर यूज़ करते हैं। तो डायरेक्ट मेरा क्या बना देता है, chlorobenzene. It is also name reaction. सारी Name reaction इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत बार बोल रहा हूँ, फिर कल एग्जाम में आएगी फिर आप बोलते हो कि हमें पता नहीं था। तो सारी Name reaction है, ऐसा याद होनी चाहिए कि, कि मैं गैटर का गैटर ही बोलूँ, इतने में तुम्हें पता चल जाए मैं किसी रिएक्शन की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो इस बहुत अच्छे से लर्न होनी चाहिए तुम्हें Gatterman Reaction, Sandmeyer Reaction, कोई भी Name reaction. तो इन रिएक्शंस को पढ़ो। एंड लास्ट क्लास में मैंने आपसे एक Self-Assessment करने को कहा था और मैंने कहा था कि उसका आंसर आप नीचे कमेंट सेक्शन में डाल देना, मैं सबके कमेंट पढ़ूंगा। तो आप नीचे कमेंट कर दिया करो, क्योंकि मैं सारे कमेंट देखता हूँ, सारे आंसर देखता हूँ कि कौन आंसर कर रहा है कौन नहीं कर रहा है। क्वेश्चन देख लेते हैं वो क्या था। वो क्वेश्चन था हमारा डिफाइन परऑक्साइड इफेक्ट। हाँ, परऑक्साइड इफेक्ट को मैंने डिफाइन करने को कहा था। ये पूरी इसके डेफिनेशन मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए होती है आपसे। ओके, जब मैं इतनी चीज़ें लिख रहा हूँ आप लोगों के लिए तो आप भी इतना लिख सकते हो भाई, ठीक है ना। मुझे पता तो चले कि आपको याद है नहीं है। तो इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं क्या होता है। जैसे कि आप लोग जानते हो कि परऑक्साइड इफेक्ट को खराश इफेक्ट भी कहते हैं या फिर एंटी मार्कोनिकोव इफेक्ट भी कहते हैं। तो देखते हैं कि हमारी परऑक्साइड इफेक्ट की डेफिनेशन क्या है। पहले हम उसका एक एग्जांपल लिख लेते हैं। तो कोई भी हम अनसिमेट्रिक हेलो एल्कीन देख लेते हैं, that is prop one ene, और वो रिएक्ट कर रहा है एच बी आर से, और किस रूल के अंडर कर रहा है, परऑक्साइड इफेक्ट के अंडर, साइड इफेक्ट के अंडर। तो और इसका एक और नाम होता है जो होता है हमारा एंटी मार्कोनिकोव तो रूल क्या कहते हैं, मैं डायरेक्ट परऑक्साइड इफेक्ट बताता हूँ क्योंकि मार्कोनिकॉफ मैंने लास्ट क्लास में बहुत अच्छे से बताया था। तो हम डायरेक्ट परऑक्साइड इफेक्ट देखते हैं कि होता क्या है। परऑक्साइड इफेक्ट ये कहता है कि negative part of the polar compound, कौन सा पार्ट है नेगेटिव? H प्लस में टूटता है, बी आर माइनस में ब्रेक होता है। तो negative part of the polar compound gets attach with a carbon which have more number of hydrogen. Double bonded वाले कार्बन की बात होती है, ये आपको पता होना चाहिए। तो क्या कह रहा, पहले लाइन क्या बोली परऑक्साइड इफेक्ट ने कि negative part of the polar compound gets attach with a carbon which have more number of hydrogen and positive part will get attach with a carbon which have minimum number of hydrogen. This is your peroxide effect. तो परऑक्साइड इफेक्ट के अकॉर्डिंग इसकी रिएक्शन कंप्लीट करने पर कौन सा प्रोडक्ट मिलेगा हमें? हमें मिलेगा C H three C H two C H two B R, that is one bromo propane. One bromo propane, ये वन ब्रोमो प्रोपेन कैसे है ये सब मैंने इस series में कवर कर रखा है, इस series को एक्सेस कर लेना आप। तो इसका Name क्या हो गया, वन ब्रोमो प्रोपेन। तो I think आपको परऑक्साइड इफेक्ट समझ में आ गया होगा। मैं कोई भी Self-Assessment देता हूँ, आप उसको याद क्या करो और याद करने के बाद उसे नीचे कमेंट क्या करो, ताकि मुझे पता चले कि आपकी Preparation अच्छी चल रही है नहीं चल रही है। तो I think आपको परऑक्साइड इफेक्ट समझ में आ गया होगा। ये Notes मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा आपको, ये बिल्कुल फ्री हैं, आप आराम से डाउनलोड करो, पढ़ाई करो और अच्छी क्वालिटी में डाले जाएंगे, आपको पढ़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये सारे Notes आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। एंड ये series भी आप जाके एक्सेस करिए, दिस इज़ ऑल्सो फ्री। आराम से पढ़ाई करो और अच्छे मार्क्स लो। I hope you got my point. Thank you.